Hello friends, this is SP Singh and welcome to Smarter EveryDay. Dear friends, आज हमारे पास टॉपिक है धर्मनिरपेक्षता। यह एक ऐसा कॉमन टॉपिक है जो सभी यूनिवर्सिटीज़ में है, धर्मनिरपेक्षता। ठीक है, कुछ यूनिवर्सिटीज़ हैं जहां B.Ed फर्स्ट ईयर में है और कुछ यूनिवर्सिटीज़ हैं जहां B.Ed 2nd Year में है, लेकिन सभी यूनिवर्सिटीज़ का कॉमन टॉपिक है धर्मनिरपेक्षता और शिक्षा, Secularism and Education. यहाँ पे ध्यान मत दीजिएगा, सिर्फ टॉपिक देखिए। तो विधिवत तरीके से इसका अर्थ, परिभाषा, कॉन्सेप्ट, उद्देश्य, जो भी कुछ है बहुत डीपली हम इसको समझने वाले हैं। बहुत ही आसान भाषा में आपको साथ में याद भी हो जाएगा कि धर्मनिरपेक्षता होता क्या है। देखिए, एक एक स्टेप को समझिएगा। वैदिक दृष्टि से धर्म का अर्थ धारण करता होता है। धर्म का अर्थ क्या है? धारण करता, अर्थात जो कुछ हम धारण करते हैं वही हमारा धर्म है, है ना। हम लोग अपने धर्म के अनुसार वस्त्र भी धारण करते हैं, अपने धर्म के अनुसार ही हमारे आचार विचार संस्कृति हमारे धर्म के आधार पर ही हैं। इस दृष्टि से मानव शरीर के रूप में हमारे कर्तव्य ही हमारे धर्म है, यानी कि हमारे कर्तव्य ही हमारे क्या हैं? धर्म है। किंतु व्यवहारिक रूप से रूप में हम समाज में प्रचलित कोई हिंदू है, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, बौद्ध आदि ये जो पंथ हैं, संप्रदाय हैं, इनको ही धर्म के रूप में ग्रहण किया जाता है। आगे बढ़ जाते हैं, आपने धर्म का अर्थ समझ लिया। अब देखिए, धर्म की व्याख्या करना बहुत कठिन है। लोग धर्म को अपने अनुसार मानते हैं। ठीक है, अगर धर्म को एक्सप्लेन किया जाए तो एक लंबा टॉपिक हो जाएगा, लेकिन जो धर्म है वो हम अपने हिसाब से अपनी जाति के, अ, अकॉर्डिंग उसको मानते हैं। कोई धर्म को प्रार्थना व पूजा मानता है तो कोई इसे आंतरिक चेतना मानता है। श्रीमद् भगवत गीता में कर्म को धर्म माना गया है, यानी कि जो हमारा कर्म है वही धर्म है। धर्म को मोक्ष या ईश्वर प्राप्ति का स्थान माना जाता है। धर्म के बताए हुए मार्ग पर ही चलते हुए हम विशेष अनुभव को प्राप्त कर सकते हैं। प्राणी का सर्वोच्च स्तर ही मोक्ष की प्राप्ति, यानी कि हर एक प्राणी का सर्वोच्च स्तर क्या है? मोक्ष की प्राप्ति। धर्म को भारत में आत्मज्ञान और आत्मबोध का ही पर्यायवाची माना जाता है। यह मानव सेवा से जुड़ा हुआ है। प्रत्येक धर्म मानव सेवा को ही सर्वोच्च मानता है कि मानव की सेवा करना ही हमारा सबसे बड़ा धर्म है। मनुष्य की सेवा करें, जीव जंतुओं की सेवा करें। कुछ लोग धर्म का मुख्य आधार सत्यम शिवम सुंदरम को मानते हैं। धर्म का मुख्य आधार किसको मानते हैं? सत्यम शिवम सुंदरम को। प्रत्येक धर्म सर्वव्यापकता, सर्वशक्तिमान और योग को योग को प्रमुख मानता है। धर्म सर्वोच्च सत्ता का विश्वास है, वह कारक है, प्रभाव है, निष्कर्ष है। विचारों को केंद्रित करके विशेष चिंतन और अनुभव को प्राप्त करने में धर्म सहायक होता है। तब मनुष्य अपने को व्यवहार या लौकिक जगत की जो तृष्णाएं हैं उनमें दुर्व्यसनों से अलग करके स्वहृदय में उस सर्वशक्तिमान को स्थापित करता है। यह बात हो गई धर्म की। अब आगे बढ़ जाते हैं और धर्म से रिलेटेड दो परिभाषाएं आपके सामने हैं। महापात्र कहते हैं धर्म एकीकरण और समन्वय का सिद्धांत है। वहीं पर दूसरी परिभाषा है धर्म सिर्फ विश्वास नहीं है, एक व्यवहार नहीं है, सिर्फ दृढ़ व्यवहार नहीं, आचरण है। सिर्फ आस्था नहीं बल्कि क्रिया है। जो धर्म है वह आचरण है, एक क्रिया है। धर्म में मानव का संपूर्ण व्यक्तित्व शामिल होता है। अब धर्मनिरपेक्षता का कॉन्सेप्ट देखिए। धर्मनिरपेक्षता का शाब्दिक अर्थ है बिना किसी धर्म के आधार पर निर्णय लेना और कार्य करना। बिना किसी धर्म के आधार पर अपने निर्णय लेना और कार्य करना। हमारे लोकतंत्र में धर्मनिरपेक्षता को इसी अर्थ में लिया गया है। बल्कि व्यावहारिक रूप में धर्मनिरपेक्षता एक सामान्य मानवीय भावना है जो उच्च एवं श्रेष्ठ विचारवान मनुष्यों के अंदर पाई जाती है। जब व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति के धार्मिक विचारों, मूल्यों और विश्वासों को सहन करता है और उनका बिना किसी भेदभाव के सम्मान करता है तो इस विचारधारा को हम धर्मनिरपेक्षता कह सकते हैं। जब व्यक्ति किसी दूसरे के धार्मिक विचारों, मूल्य, उनके विश्वासों को सहन करता है, बिना किसी भेदभाव के दूसरे धर्म का सम्मान करता है, तो इस विचारधारा को हम धर्मनिरपेक्षता कह, कहते हैं। हम किसी भी धर्म को मानने के लिए स्वतंत्र हैं, हम किसी भी धर्म में जाने के लिए स्वतंत्र हैं, किसी भी धर्म को हम अपना सकते हैं। यही धर्मनिरपेक्षता कहती है, क्योंकि मनुष्य समाज का ही एक अंग है और वह सामाजिक प्राणी भी है। जब मानव सभ्यता का उदय हुआ है तभी से प्रेम, स्नेह, दया, सहयोग और सहनशीलता के रूप में धर्मनिरपेक्षता का प्रचलन या शुभारंभ हो गया। धर्म के व्यापक अर्थ को लेने पर यह संकल्पना क्या है, उपयुक्त है।
धर्मनिरपेक्षता और पंथ निरपेक्ष दोनों ही अपने अंदर समान भावना रखते हैं और वर्तमान समय में हम जिस धर्मनिरपेक्षता को स्वीकारते हैं वही हमारी पंथ निरपेक्षता है। आपको बताते चलें, धर्मनिरपेक्षता अंग्रेजी के Secularism शब्द का हिंदी रूपांतरण, अंग्रेजी का वर्ड है Secularism, जिसका हिंदी रूपांतरण क्या है? धर्मनिरपेक्षता। सेक्युलर शब्द का आविष्कार जी जे होलियोक ने किया था। किसने किया था? जी जे होलियोक ने किया था। धर्मनिरपेक्षता की कुछ परिभाषाएं हैं, देखिए। चैम्बर्स शब्दकोश के अनुसार धर्मनिरपेक्षता वह विश्वास है जो राज्य, नैतिकता, शिक्षा आदि को धर्म से स्वतंत्र रखता है। डॉक्टर राधाकृष्णन कहते हैं, मैं अंधकार पूर्वक मैं अधिकार पूर्वक कहना चाहता हूं कि धर्मनिरपेक्षता का अर्थ नास्तिकवाद नहीं है। इसका अर्थ है हम सभी धर्मों और मतों का आदर करें, चाहे किसी भी धर्म, जाति के, समुदाय के लोग हों, हम उनका मान सम्मान करें, सभी धर्मों को बराबर स्थान दें। हमारा राज्य किसी एक धर्म से संबंधित नहीं है। महात्मा गांधी कहते हैं, हम सभी धर्मों एवं विश्वासों को समान आदर प्रदान करते हैं, अर्थात हम सर्वधर्म समभाव में आस्था रखते हैं। किसमें? हम सर्वधर्म, सर्वधर्म समभाव में आस्था रखते हैं, यानी कि सभी धर्म हमारे क्या हैं? एक समान है, सबके प्रति हमारा आदर सम्मान एक समान है। भारत में धर्मनिरपेक्षता का क्या कॉन्सेप्ट है, इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं फटाफट से। भारत की सभ्यता और संस्कृति इतनी अधिक प्राचीन और इतनी ज़्यादा ब्रॉड है कि इसमें अनेक पंथ और विचार समाहित हैं। यहाँ पर जितने भी धर्म संप्रदाय हुए उन्होंने समय-समय पर सुधारवादी मार्ग अपनाया। चौदहवीं और पंद्रहवीं शताब्दी जो थी उनमें एक बार पुनः भारतीय जनमानस ने धर्म के विभिन्न सुधारवादी आंदोलन चलाए और भारत में हिंदू मुस्लिम एकता का स्पष्ट प्रभाव अठारह सौ सत्तावन में स्पष्ट रूप से देखने को मिलता है। अनेक धार्मिक आंदोलनों के प्रणेताओं ने, जैसे हजरत ख्वाजा हो गए, मुइनुद्दीन चिश्ती हो गए, ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया आदि इसमें क्या थे? प्रमुख थे। भक्ति आंदोलन में रामानुज, रामानंद, कबीर, नामदेव, गुरु नानक, चैतन्य महाप्रभु, मीराबाई, वल्लभाचार्य, ये सब किसमें थे? ये भक्ति आंदोलन में थे। देखिए, राष्ट्रीय शिक्षा की कल्पना धर्मनिरपेक्ष शिक्षा के रूप में भी की गई। लोकमान्य की धर्म और धर्मनिरपेक्षता संबंधी विचारधारा को उनकी पुस्तक गीता रहस्य द्वारा जाना जा सकता है। यह पुस्तक भगवत गीता की क्या है? टीका है। इसकी रचना उन्होंने जेल जीवनी में की, जेल जीवन में की थी, जेल में। महात्मा गांधी भी धर्मनिरपेक्षता के पक्षधर थे। उन्होंने रामराज्य की कल्पना मात्र हिंदू संप्रदाय के लिए नहीं की, इससे उनका तात्पर्य ईश्वरीय राज्य अथवा गॉड के राज्य से था, जो सभी धर्मों के लिए एक समान हो। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर कहते हैं, धर्मनिरपेक्ष राज्य का यह मतलब नहीं है कि हम लोगों की धार्मिक भावनाओं का ध्यान नहीं रखेंगे। धर्मनिरपेक्ष राज्य का मतलब है मात्र यही है कि संसद लोगों पर किसी भी विशेष धर्म को थोपने के लिए सक्षम नहीं होगा कि तुम हिंदू हो तो हिंदू ही रहो, तुम हिंदू से मुस्लिम में नहीं जा सकते या मुस्लिम का सम्मान नहीं कर सकते, सिख जो है धर्म को नहीं तुम मानोगे, ऐसा कुछ नहीं है, है ना। हिंदू सिख बन सकता है, सिख हिंदू बन सकता, कोई भी किसी भी जाति को, किसी भी धर्म को अपना सकता है। संविधान में केवल यही अंकुश स्वीकार किया गया है। धर्म को स्वीकार करने की सबको पूर्ण स्वतंत्रता है। धर्मनिरपेक्षता के कुछ उद्देश्य हैं। नंबर एक, तो धर्म का अनावश्यक प्रवेश और किसी पर कोई दबाव नहीं होगा। धर्मनिरपेक्षता का सबसे प्रमुख उद्देश्य यह है कि किसी भी राज्य की नैतिकता अथवा शिक्षा आदि पर किसी भी प्रकार के धर्म का अनावश्यक प्रवेश या दबाव नहीं होगा। प्रत्येक व्यक्ति एक दूसरे के अस्तित्व को बिना प्रभावित किए अपने कार्य एवं व्यवहार में निरंतर लगा रहेगा। भारतीय परिवेश में धर्मनिरपेक्षता पश्चिमी परिप्रेक्ष्य से भिन्न है, यानी कि अलग है। पश्चिमी परिप्रेक्ष्य मतलब है विदेश से, दूसरे देशों से। भारत में धर्मनिरपेक्षता का अर्थ है राज्य द्वारा किसी भी धर्म को आश्रय न दिया जाना। परंतु इससे यह आशय नहीं लगाया जाएगा कि यदि कोई संस्था धार्मिक शिक्षा प्रदान करती है तो उसे राज्य अनुदान नहीं प्रदान करेगा। दूसरा है धर्मनिरपेक्ष राज्य। धर्मनिरपेक्षता का उद्देश्य यह भी है धर्मनिरपेक्ष राज्य की प्राप्ति हो। प्रत्येक व्यक्ति या नागरिक को जहां समान अवसर प्राप्त हो और जहां धर्म के आधार पर नागरिकों के क्रियाकलापों में व्यवधान न डाला जाए, यही इसकी क्या है, विशेषता है। नेक्स्ट पॉइंट जानते हैं। अब देखिए डॉक्टर डी ई स्मिथ के शब्दों में, वह राज्य जो लोगों को धर्म की स्वतंत्रता की गारंटी देता है कि तुम किसी भी धर्म को अपनाने के लिए स्वतंत्र हो, प्रत्येक व्यक्ति को नागरिकता की मान्यता देता है, भले ही वह किसी भी धर्म का क्यों ना हो। संवैधानिक रूप से वह किसी विशेष धर्म से संबंधित ना हो, ना ही वह किसी धर्म विशेष की प्रगति और अवनति से संबंधित हो। एक अन्य व्याख्या में यह भी कहा गया है, धर्मनिरपेक्ष राज्य वह है जो धर्म से अलग हो और किसी भी धर्म में आस्था ना रखता हो, ऐसा भी कहा गया है। धर्मनिरपेक्षता में राज्य का प्रत्येक व्यक्ति एक समान होता है, सबको जो है कि सबका, सबको एक साथ लेकर के चलना होता है, चाहे वह किसी भी धर्म या जाति, समुदाय, संप्रदाय से संबंध रखता हो। उन्हें एक समान अधिकारों एवं कर्तव्यों की प्राप्ति होगी। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 15(1 यह घोषित करता है कि राज्य धर्म, प्रजाति, लिंग तथा जन्म स्थान के आधार पर लोगों से भेदभाव नहीं करेगा। इस प्रकार भारत एक महान धर्मनिरपेक्ष राज्य के रूप में विश्व परिदृश्य में अवतरित हुआ और आज भी धर्म के समर्थक समाज में क्या हैं, उपस्थित हैं। आगे बढ़ जाते हैं। अब ये कुछ धर्म के धर्मनिरपेक्षता के कुछ आवश्यक तत्व हैं। देखिए, पहला है धार्मिक सहिष्णुता से बुद्धिवाद का विकास। दूसरा है धार्मिकता की न्यूनता से सांसारिकता या लौकिकता पर कम बल। तीसरा है समानता और बंधुत्व की भावना। तीसरा है लचीला और वैज्ञानिक अवधारणा। ये धर्मनिरपेक्षता के कुछ आवश्यक तत्व हैं जिन्हें आप सिर्फ देख लें, डीप में जाने की आवश्यकता नहीं है। इस कॉन्सेप्ट को देखिए, संविधान में धर्मनिरपेक्ष समाज की कुछ प्रमुख विशेषताएं हैं। धर्मनिरपेक्ष समाज में ऐसी विशेषताएं पाई जाती हैं जो उसे पवित्र समाज से अलग करती हैं। पवित्र समाज में परंपरागत धार्मिक व्यवस्था जीवन के सभी पहलुओं को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करती है। भारत में हिंदू, मुस्लिम और ईसाई आदि समूह पवित्र समाज के अंतर्गत आते हैं। हिंदू हो या मुस्लिम हो, ईसाई हो, ये सारे समूह किसमें आते हैं? पवित्र समाज के अंतर्गत आते हैं। ऐसे समाज में कर्मकांड हो, जादू टोने हो या अंधविश्वास, इनको काफी महत्व दिया जाता है। ऐसे समाज में किसी भी प्रकार के परिवर्तन को अच्छा नहीं समझा जाता। किसी समय हिंदू समाज में सती प्रथा, दास प्रथा, बाल विवाह पर प्रतिबंध के लोग विरोधी थे। मुस्लिम समाज आज भी परिवार नियोजन एवं विवाह के क्षेत्र में सरकार का हस्तक्षेप नहीं चाहता है। धर्मनिरपेक्ष समाज में पवित्र समाज से विपरीत प्रकार की विशेषताएं पाई जाती हैं। कुछ विशेषताएं हैं जैसे सभी धर्मों के लोगों के साथ एक समान व्यवहार होना चाहिए। धर्मनिरपेक्ष समाज में सभी धर्मों को मानने वाले लोगों के साथ एक समान व्यवहार किया जाता है, क्योंकि समाज व राज्य किसी भी तरीके से किसी धर्म विशेष को बढ़ावा नहीं दे सकता है। इसलिए धर्मनिरपेक्ष समाज में व्यक्ति समभाव की भावना होती है, उनको एक ही दृष्टि से देखा जाता है, चाहे वो किसी भी धर्म एवं संप्रदाय से संबंधित हो। धार्मिक स्वतंत्रता, धर्मनिरपेक्ष समाज में सभी को धार्मिक स्वतंत्रता प्राप्त होती है।
किसी भी धर्म को अपनाने की स्वतंत्रता है। वह स्वेच्छा से, अपनी इच्छा से किसी भी धर्म को मानकर उसका पालन और अनुसरण कर सकता है। व्यक्ति उसका शांतिपूर्वक प्रचार और प्रसार भी कर सकता है। धार्मिक विश्वास एवं मान्यताएं व्यक्तिगत होती हैं, अतः व्यक्ति अपनी इच्छा से किसी भी धर्म को अपना सकता है। धार्मिक स्वतंत्रता की पूरी उसको आज़ादी है। धार्मिक हस्तक्षेप का न होना, तो यह भी एक विशेषता है, क्योंकि धर्म एक व्यक्तिगत मामला है, अतः राज्य एवं समाज व्यक्ति के धार्मिक जीवन पर किसी भी प्रकार का हस्तक्षेप नहीं करते, ना तो राज्य करता है ना तो समाज करता है। लेकिन कभी-कभी जन कल्याण को ध्यान में रख करके ये सामाजिक कुरीतियों से छुटकारा पाने के लिए धर्म और धार्मिक मसलों पर अपना हस्तक्षेप करते हैं, परंतु इसे इसकी धर्मनिरपेक्षता की भावना पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। किसी धर्म विशेषता से संबंधित न होना, धर्मनिरपेक्ष समाज या राज्य किसी भी धर्म विशेष से कोई लेना देना नहीं होता है, परंतु इसका अर्थ ये नहीं होता कि यह धर्म विरोधी या अधार्मिक होता है। जैसा कि डॉक्टर राधाकृष्णन कहते हैं, धर्मनिरपेक्ष का अर्थ अधर्मी या संकुचित धार्मिकता पर चलना नहीं है, बल्कि पूर्णतया आध्यात्मिक है। ऐसा समाज या राज्य अपने को किसी धर्म विशेष के साथ नहीं जोड़ता है। जल जन कल्याण पर इस पर विशेष जोर दिया गया है। देखिए, धर्मनिरपेक्ष समाज में धार्मिक संकीर्णताओं और कट्टरता का कोई स्थान नहीं होता है। इसमें धर्म के पारलौकिक पक्ष के स्थान पर लौकिक पक्ष पर बल दिया जाता है तथा लौकिक पक्ष के अंतर्गत मानव जाति की सेवा की जाती है और इस समाज में व्यर्थ के जो आडंबर हैं, रूढ़िवादिता है, उसको स्थान नहीं दिया जाता। इसमें सामाजिक समस्याओं को समाप्त करने से संबंधित कार्यों पर विशेष ध्यान दिया जाता है। नेक्स्ट वन है, धार्मिक शिक्षा के स्थान पर धर्मनिरपेक्ष प्रकार की शिक्षा पर बल दिया गया है। विवेक तथा तर्क पर आधारित है। प्राचीन काल में लोग समस्त सामाजिक घटनाओं को धर्म पर आधारित मानते थे, परंतु धर्मनिरपेक्षता के समावेश में से समाज में कार्य कारण संबंधों पर जोर दिया जाने लगा, जिससे तार्किक निर्णयों का उदय हुआ और समस्त वस्तु और कार्य के गुण दोषों पर तार्किक दृष्टि से विचार किया जाता है। नेक्स्ट वन, प्रजातंत्र या लोकतंत्र में विश्वास। जैसा कि गांधी जी कहते हैं कि विश्व के सभी धर्म एक विशाल वृक्ष के समान हैं और सभी धर्मों के अनुयायी एक दूसरे के साथ अपने मुख्य भेदों पर जोर दिए बिना प्रसन्नतापूर्वक साथ-साथ रहते भी हैं। देखिए, सेकंड लास्ट स्टेप है हमारा, भारतीय संविधान में धर्म निरपेक्षता से संबंधित कुछ प्रावधान हैं। क्या प्रावधान है? 1976 में भारतीय संविधान में बयालीसवां संशोधन पर इसके अंतर्गत धर्मनिरपेक्षता शब्द को जोड़ा गया। अब ये क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव टाइप में भी बहुत पूछता है, कौन से संशोधन में धर्मनिरपेक्षता शब्द जोड़ा गया? बयालीसवें संशोधन में, है ना।
फर्स्ट स्टेप है अनुच्छेद 25। संविधान के अनुच्छेद 25 में सार्वजनिक व्यवस्था, सदाचार एवं स्वास्थ्य के उपबंधों के अधीन रहते हुए सब व्यक्तियों को अंतःकरण की स्वतंत्रता तथा धार्मिक के अबोध रूप से अबाध अबोध रूप से मानने, आचरण करने और प्रचार करने का समान अधिकार है। अनुच्छेद 26 कहता है कि इस अनुच्छेद के अनुसार प्रत्येक धार्मिक संप्रदाय अथवा उसके किसी भाग को धार्मिक एवं पूर्व प्रयोजनों के लिए संस्थाओं की स्थापना, पोषण करना, धार अपने धार्मिक कार्यों संबंधी विषयों के प्रबंध करने का, जंगम और स्थावर संपत्ति के अर्जन और स्वामित्व का, तथा अनुच्छेद 27 जो है इसके अनुसार किसी भी व्यक्ति को किसी धर्म विशेष की बढ़ोतरी के लिए कर देने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता है। अनुच्छेद 28 कहता है कि सरकार शिक्षण संस्थाओं में धार्मिक शिक्षा की मनाही की गई है। किसी भी व्यक्ति को सरकारी या सरकार से सहायता प्राप्त शिक्षण संस्थाओं में धार्मिक शिक्षा या उपासना में भाग लेने के लिए बिना उसकी सहमति के बाध्य नहीं किया जा सकता है। फिफ्थ वन पॉइंट लास्ट, उपरोक्त जो अनुच्छेद हैं इनके अतिरिक्त संविधान में कई ऐसे उपबंध भी हैं जिनसे धर्मनिरपेक्षता की पुष्टि होती है। जैसे संविधान के चौदहवें अनुच्छेद में समानता के अधिकार को मान्यता प्रदान की गई है। इसी प्रकार पंद्रह, उनतीस, तीस, तीन सौ पच्चीस भी कुछ ऐसे प्रावधान प्रस्तुत करता है जो धर्मनिरपेक्षता के पक्ष में है। तो प्यारे दोस्तों, ये थी हमारे धर्मनिरपेक्षता की क्लास। कैसी रही कमेंट करके जरूर बताइए। मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में।